हे गाइस तो आज हम बनाएँगे चुन्नट वाली बाजू। तो उसकी लंबाई हमने ली है चार इंच और चौड़ाई आप जितना ज़्यादा ले सकते हो उतना आप अच्छा है। तो चौड़ाई मेरी पूरी बीस इंच की है और यहाँ से देख सकते हो ये साइड वाला है तो यहाँ पे हम तीन इंच ही रखेंगे और इस तरीके से थोड़ा सा डीप करते हुए हम यहाँ पे जाएँगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये हो गया हमारा कटिंग। इसी तरीके से आप चुन्नट वाली बाजू की कटिंग कर सकते हो। अगर आपके पास कपड़े कम हैं तो। अगर आपके पास कपड़े ज़्यादा हैं तो आपको जैसे अम्ब्रेला फोल्ड करते हैं, वैसे ही फोल्डिंग करके कटिंग करना होता है। फिर उसके बाद हमें एक इंच की लंबी पट्टी चाहिए होती है और इसे हम फोल्ड करके सिल लेंगे। ये हमारा बाजू है। इसे हम बिल्कुल सीधा सिलेंगे क्योंकि इस पे हमें चुन्नट भी बनाना है। तो इसकी बात कर रही थी मैं कि एक इंच की हमें लंबी पट्टी चाहिए होती है जितने की आपकी बाजू हो और इस तरीके से चुन्नट बनाने के लिए। तो यहाँ से सिलाई हम स्टार्ट कर देंगे और इसी पे हम चुन्नट बनाएँगे। सीधे के साइड से चुन्नट बनाएँगे क्योंकि जो सिलाई हमने बनाया है वो नीचे की तरफ़ होगा और जो सिलाई है वो हमारा ऊपर की तरफ़ होगा। तो इस तरीके से आप चुन्नट बन, जितना गहरा चुन्नट बनाएँगे आप उतना ही अच्छा और प्यारा बनेगा। तो ये चीज़ ऐसे ही आपको देख सकते हो कितने अच्छी तरीके से चुन्नट बन जा रहा है। तो ये चुन्नट वाले बाजू है, इसमें बहुत सारे वैरायटी मतलब बहुत अलग अलग डिज़ाइन की आपको मिल जाएँगी। अगर आप जैसा आपको पसंद हो वैसा आप बना सकते हैं। तो ये पहला चुन्नट बाजू है जो मैं बता रही हूँ। फिर इसके बाद हमने कहा एक इंच तो ये बिल्कुल पतला सा ही बनाएँ आप। जितना पतला बनाएँगे उतना ही अच्छा लगेगा। तो इसे एक फोल्ड और कर लेंगे और नीचे वाले को अंदर करके फिर हम इस पर सिल लेंगे। जैसे कि पाइपिंग लगता है वैसे ही हमें इसे सिलना है। अगर आपके पास लेस है तो आप लेस का भी इस्तेमाल कर सकते हो इस पर और अगर आपके पास कपड़े हैं तो आप कपड़े का ही इस्तेमाल करें।
तो इस पे लेस लगा देने से और भी प्यारा लगता है। तो मैं सिखा रही हूँ, तो अगली वीडियो में मैं लेस लगाने की कोशिश करूँगी ताकि आप लोगों को भी अच्छे से आ जाए। और ये होता है हमारा बाजू पूरा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि सारी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच जाए और आप जल्दी से वीडियो देख पाएँ। इसके बाद इस पर हमें डबल सिलाई चला देना है क्योंकि ये फिनिशिंग के लिए ये देख रहे हो आप कितना अच्छा लग रहा है। और ऊपर की साइड जहाँ पे हमें बाजू लगाना है वहाँ भी हम चुन्नट को ऐसे करके दबा देंगे। दबाने से चुन्नट क्या होगा कि बाजू में अच्छी तरीके से लग जाएगा या आपका उल्टा नहीं होगा चुन्नट। इस तरीके से सिल लेंगे। ये हो गया हमारा सिलाई। अब ये सूट में या फ्रॉक में आप किसी चीज़ में लगा सकते हो। इसे अच्छे तरीके से प्रेस करके सेट भी हम करेंगे। अगली वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि ये बाजू लगाने के बाद कैसा लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय। कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा कमेंट करके।